Tally School. Learn Tally online easily at Tally School. Hello दोस्तों, मैं हूं ऋषित शाह Tally स्कूल से, और इस video में मैं आपको आज सिखाने वाला हूं कि आप GST Classifications का Tally में कैसे यूज़ कर सकते हैं और GST Classifications की वजह से आप Tally में आपका कितना टाइम बचा सकते हैं GST Tally में यूज़ करने के समय। तो अगर आप Tally में GST का कुछ भी यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप GST की एंट्री कर रहे हैं या GST के जो रिलेटेड प्रोडक्ट्स है, यानी कि जो प्रोडक्ट्स या सर्विसेज पे आपको GST अट्रैक्ट होता है और आप उसकी एंट्रीज कर रहे हैं या वो प्रोडक्ट क्रिएट कर रहे हैं, तो GST Classification आपका बहुत ज़्यादा समय बचा सकता है। जैसे कि ले लीजिए आपके पंद्रह प्रोडक्ट्स हैं और आपको हर प्रोडक्ट में जाके GST की जानकारी डालनी पड़ेगी, क्योंकि GST का जो एंट्री आप करोगे Tally में उसके ऊपर GST लगने के लिए आपको उसको GST के लिए कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। लेकिन GST Classification की वजह से आप ये चीज़ एक ही बार में पंद्रह के पंद्रह प्रोडक्ट्स पे कर सकते हैं, या फिर आपका जो प्रोडक्ट ग्रुप या कैटेगरी है आप उस पर भी कर सकते हैं। वैसे ही अगर आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो तो आपके लेजर्स में जाके आप एक ही बार में एक ही बटन दबा के GST Classification एनेबल कर सकते हैं और आपको हर बार हर लेजर में या हर Stock Item में या हर स्टॉक ग्रुप में GST की जानकारी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ एक ही बार क्लासिफिकेशन बनाना है GST का और आप डायरेक्ट वो Tally में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों GST Classification क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहले GST Classification एक GST rate और जो सब डिटेल हम डालते हैं एक उसका एक पैकेज है। समझ लीजिए एक पूरा पैकेज है जिसमें हम सारी GST की डिटेल डाल के रख देंगे, जैसे HSN है, SAC हो गया और GST के रेट्स हो गए। तो वो पैकेज हम जब अपना मन चाहे या जब भी हमें यूज़ करना हो किसी Stock Item में या स्टॉक ग्रुप में तो डायरेक्ट वो पैकेज अप्लाई कर सकते हैं। तो हर बार हमें GST की अलग-अलग जानकारी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हर बार। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ GST Classification कैसे हम Tally में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप जब Tally में एंटर होंगे तो आपकी ये कंपनी जो खुलेगी, मैंने अभी यहाँ पे TallySchool नाम की कंपनी खोली हुई है। तो कंपनी में जाके आपको सबसे पहले GST Classification एनेबल करना पड़ेगा। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा फीचर्स में, जो कि यहाँ है। आप F11 दबा के डायरेक्ट जा सकते हैं या फिर यहाँ पे क्लिक करके भी जा सकते हैं। फिर उसमें जाना पड़ेगा आपको स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन में। वहाँ पे जाएंगे तो आपको ये GST का जो पहला ऑप्शन है वो दिखेगा। उसमें हमको GST set alter GST details है, उसमें Y प्रेस करना है और एंटर दबाना है, तो ये GST डिटेल्स स्क्रीन खुलेगी। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो लास्ट सेकंड ऑप्शन है एनेबल GST Classifications. अगर आप ये एनेबल नहीं करोगे तो आपको GST Classification नहीं दिखेंगे। तो अगर मैं नीचे जाऊं तो ये आपके बाय डिफ़ॉल्ट नो होता है Tally में, लेकिन अगर आप एनेबल करोगे तो ही आपको बाहर मेनू में GST Classification दिखेगा। तो यहाँ पे एस टाइप कीजिए और एंटर एंटर दबा के ये एक्सेप्ट कर दीजिए, यानी कि सेव कर दीजिए। तो ये सेव कर दिया। अब वापस कंट्रोल प्लस ए दबा के ये भी यहाँ पे सेव कर दीजिए। तो ये मैंने सेव कर लिया। तो दोस्तों ऐसे ही आप GST Classification एनेबल कर सकते हैं Tally में। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ GST Classification बनाते कैसे हैं Tally में, यानी कि how to create GST Classification in Tally. तो दोस्तों उसके लिए वापस आपको गेटवे ऑफ Tally से अकाउंट्स इन्फो में जाना पड़ेगा, वहाँ से आपको जाना पड़ेगा स्टैट्यूटरी इन्फो में, और वहाँ से आपको GST Classification का ऑप्शन दिखेगा। तो उसमें जाएं और उसमें जाके क्रिएट करें। अब यहाँ पे ये GST Classification क्रिएशन स्क्रीन है। तो अगर आप ये गौर से देखें तो आपको पता चलेगा कि ये वही स्क्रीन है जब आप कुछ भी GST की इंफॉर्मेशन डालते हैं, कोई स्टॉक आइटम बनाते टाइम या कोई लेजर बनाते टाइम, लेकिन ये GST Classification में हम डाल देंगे तो फिर अगली बार हम वही डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने कुछ GST Classification डायरेक्टली बना के रखे हुए हैं, तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ। जैसे हम जाएंगे डिस्प्ले में और मैंने दो GST Classifications बनाए आपको समझाने के लिए इस video के लिए, और जो TallySchool पे पोस्ट है उसके लिए आपको इसकी लिंक अगर आप ये यूट्यूब पे video देख रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जो पहला क्लासिफिकेशन है वो है प्रोडक्ट के लिए, जिसका नाम मैंने 2424 रखा है, यानी कि वो HSN नंबर मैंने अज्यूम किया है। आप अपना जो प्रोडक्ट का रियल HSN नंबर है वो डाल सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आपके 4-5 प्रोडक्ट है जिसमें से जिसमें एक ही जैसा HSN नंबर अप्लाई होता है, तो आप HSN नंबर वाइज ऐसे GST Classification बना सकते हैं और फिर डायरेक्टली उन पांचों प्रोडक्ट पे डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। और वही मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो मैंने ये 2424 नाम का HSN नंबर का एक GST Classification यहाँ पे बना लिया है। तो मैं इसमें अंदर जाके आपको दिखाता हूँ कैसे और क्या बना है। तो ये जो डिस्क्रिप्शन है इसमें एनीथिंग अबाउट योर प्रोडक्ट, यानी कि कुछ भी अपने प्रोडक्ट की जानकारी डाल सकते हैं। ये इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आप क्या यहाँ पे लिखें, क्योंकि ये कोई मायने रखता नहीं है, ये सिर्फ हमारी जानकारी के लिए कि ये क्या है डिस्क्रिप्शन। आप HSN SAC यानी कि आपका HSN नंबर है वो यहाँ पे आप डालेंगे। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन ये बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल सिलेक्ट करना आप, क्योंकि हम कोई भी ट्रांजैक्शन में ये GST Classification अगर यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल लिखना पड़ेगा, यानी कि वो जनरल हो गया। अगर आप कोई भी ट्रांजैक्शन बाजू में से सिलेक्ट कर लोगे तो आपको उस ट्रांजैक्शन के सिवाय ये GST Classification कोई और ट्रांजैक्शन में यूज़ करने को नहीं मिलेगा। इसी वजह से हम यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल लिखेंगे। और जो रेट है टैक्स का वो हम यहाँ पे 28 इंटीग्रेटेड मैंने लिया हुआ है, 14 14 जो सेंट्रल और सेल्स स्टेट वो आधा आधा बढ़ जाएगा।
नाम है HSN नंबर। तो आप HSN नंबर नाम में रख सकते हैं, तो आपको पता चलेगा GST Classification use करते समय कि आपने ये नाम क्यों रखा है। तो अगर आपके पास, जैसे मैंने कहा, पाँच या दस प्रोडक्ट्स हैं जिस पे एक ही जैसे GST डिटेल्स एप्लीकेबल हैं और एक ही HSN नंबर में आते हैं वो सब प्रोडक्ट्स, तो आप ऐसे HSN नंबर वाइज एक क्लासिफिकेशन बना सकते हैं और सारे प्रोडक्ट्स में डायरेक्ट ये क्लासिफिकेशन अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बाहर जाएंगे और ये जो मैंने दूसरा क्लासिफिकेशन GST का बनाया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ वो क्या है। ये थ्री फाइव थ्री फाइव है, ये भी मैंने एक एज ए एग्जाम्पल दिया है। आप अपना जो सर्विसेज अकाउंटिंग कोड या SAC बोलते हैं वो ले सकते हैं। जैसे कि डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी सर्विसेज के लिए लिख सकते हैं जो आपको समझ में आए, और HSN SAC में आप अपना SAC नंबर लिख सकते हैं। यहाँ पे नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन वापस नॉट एप्लीकेबल, और जो रेट है वो अपने हिसाब से जो रेट है वो, और यहाँ पे टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल आएगा। तो रेट में जैसे आप इंटीग्रेटेड जो भी रखोगे उसका आधा आधा सेंट्रल और स्टेट हो जाएगा। वापस मैंने नाम SAC में रखा है क्योंकि मैं SAC नंबर के ऊपर से अपने जो सर्विसेज है उनका आइडेंटिफिकेशन करता हूँ। जनरली ऐसा ही होता है सारे बिजनेसेस में, आप HSN के नंबर के ऊपर से अपने जो प्रोडक्ट्स हैं उनको डिवाइड करते हैं GST रेट के लिए, और इसी वजह से ये बहुत ही अच्छी एक मेथड है HSN और SAC नंबर के ऊपर क्लासिफिकेशन बनाने के लिए। तो ये मैंने SAC नंबर के लिए यानी कि सर्विसेज के लिए एक क्लासिफिकेशन बनाया है। इस वीडियो में मैं आपको दोनों ही एग्जांपल दिखा दूंगा कि आप कैसे प्रोडक्ट्स के ऊपर यूज़ कर सकते हैं GST Classification और कैसे आप लेजर्स के ऊपर यूज़ कर सकते हैं सर्विसेज के लिए। तो दोस्तों ये GST Classification हम ऐसे बनाएंगे। अब आप वापस बाहर आ जाइए गेटवे ऑफ Tally पे। अब मैं आपको दिखाऊंगा आप GST Classification अप्लाई कैसे कर सकते हैं Tally में। तो दोस्तों उसके लिए मैंने पहले से तीन प्रोडक्ट बनाए हुए हैं जो कि है टेबल, चेयर और सोफ़ा, और वो तीनों प्रोडक्ट को मैंने एक ग्रुप के अंदर असाइन किया हुआ है जो ग्रुप का नाम है फर्नीचर। तो मैं डायरेक्टली क्या करूँगा, मैं फर्नीचर पे ही ये जो रेट है GST का क्लासिफिकेशन वो अप्लाई कर दूंगा और वो ऑटोमेटिकली तीनों प्रोडक्ट पे आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि आप कैसे GST Classification डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं प्रोडक्ट्स पे पहले। तो दोस्तों गेटवे ऑफ Tally से आपको जाना पड़ेगा इन्वेंटरी इन्फो में, वहाँ से आपको डायरेक्टली नीचे आना पड़ेगा और लास्ट सेकंड जो ऑप्शन है टैक्स रेट सेटअप उसमें आपको जाना पड़ेगा। उसमें GST मिलेगा, उसमें आप जाइए और आपको उसमें सारे आपके जो प्रोडक्ट्स हैं, जो स्टॉक आइटम्स आपने Tally में बनाए हुए हैं वो आपको मिल जाएंगे। अगर आपको नहीं पता कि स्टॉक आइटम Tally में कैसे बनाते हैं या स्टॉक आइटम को ग्रुप के अंदर कैसे असाइन करते हैं तो आप मेरा दूसरा पोस्ट है वो पढ़ लीजिए जिसमें मैंने बताया कि स्टॉक आइटम और स्टॉक ग्रुप कैसे बनाते हैं। उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में यूट्यूब में दे दी है, अगर आप ये यूट्यूब पे देख रहे हैं तो। तो आप फर्नीचर में जाएं तो आपको दिखेंगे तीन प्रोडक्ट्स, चेयर, सोफ़ा, टेबल। अब अगर आप देखें तो इसमें टैक्सेबिलिटी में यहाँ पे लिखा है अननोन, यानी कि टैक्सेबिलिटी नहीं है कोई भी, रेट कॉन्फ़िगर नहीं किया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं बैक जाऊँ तो यहाँ पे फर्नीचर में भी अननोन यानी कि टैक्सेबिलिटी नहीं है और इनका रेट कॉन्फ़िगर नहीं किया गया है। तो अगर आप नीचे यहाँ पे देखें तो कुछ प्रोडक्ट्स हैं, यहाँ पे मैंने रेट कॉन्फ़िगर कर लिया है इन लोगों का, जो मैंने पिछले कुछ वीडियो के लिए ये बनाए थे, लेकिन इसका कोई रेट कॉन्फ़िगर नहीं किया गया है। तो अब, अब हम यहाँ से रेट सेट करेंगे डायरेक्टली फर्नीचर का। अगर हम वापस अंदर जाके देखें तो इन तीनों का कोई रेट नहीं है। मैं सिर्फ फर्नीचर का रेट सेट करूंगा जो कि एक स्टॉक ग्रुप है और ये वो रेट तीनों में अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए यहाँ पे सेट रेट का जो ऑप्शन है वो आप क्लिक कर सकते हैं या ऑल्टर प्लस एस जो शॉर्टकट है वो दबा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और मुझे यहाँ पे GST डिटेल्स का एक मेनू दिख जाएगा। अगर आप यहाँ से पढ़े तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब टैक्स डिटेल क्लासिफिकेशन से यूज़ होती है तो ये जो नीचे की इंफॉर्मेशन है वो इग्नोर कर देगा Tally. तो ये इसी वजह से लिखा हुआ है कि वो टैक्स क्लासिफिकेशन में से इंफॉर्मेशन ले लेगा और यहाँ से नीचे से नहीं लेगा। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे 2424 टाइप करें तो ये ऑटोमेटिक साइड में से यहाँ पे GST Classification में से सिलेक्ट कर लेगा। और अगर आप यहाँ पे सिर्फ डॉट टाइप करें तो ये सारा दिखा देगा जितने भी क्लासिफिकेशन हैं। फिर आप 2424 टाइप कर सकती हैं और सिलेक्ट कर सकते हैं ये GST Classification. तो अगर मैं एंटर करूँगा तो ये ऑटोमेटिक हो गया। तो दोस्तों मैंने पहले से ये GST Classification बनाया हुआ है और रेट एंटर किया हुआ था और फिर मैंने वापस चेंज किया हुआ है, जो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा कि ये क्या रिवाइज एप्लीकेबिलिटी है। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए मैं ये डेट 1 सितंबर एक्सेप्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे जो एक्सेप्ट आएगा वापस मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे टैक्सेबल आ चुका है 28%, 14%, 14% टैक्स रेट आ चुका है। अगर हम वापस अंदर जाएं फर्नीचर के अंदर तो आप देख सकते हैं कि जो टैक्सेबल है वो आ चुका है 28%, 14%, 14%, सब में आ चुका है तीनों तीन Stock Items में। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने सिर्फ एक ही बार GST Classification बनाया और बाद में ये मैंने पूरे एक ग्रुप पे अप्लाई कर दिया जि, जिसका नाम है फर्नीचर, और उसके अंदर जितनी भी Stock Items है वो उस पर ऑटोमेटिक अप्लाई हो गया। तो दोस्तों ऐसे GST Classification मेरा टाइम कितना बचा सकता है वो मैं आपको अगर बताऊं तो अगर मैं GST Classification use नहीं करता तो मुझे हर एक स्टॉक आइटम में जाके सब GST डिटेल्स जो हैं वो हर बार डालने पड़ते हैं और उसमें चांसेस हैं कि मैं मिस्टेक कर दूं, लेकिन इसमें चांसेस कोई नहीं है कि आप मिस्टेक कर दें। आप एक बार GST Classification सेट कर दीजिए और फिर आप खुद ही डायरेक्ट हर बार वो क्लासिफिकेशन यूज़ कर सकते हैं, या आप अपने एम्प्लॉय को डायरेक्टली दे सकते हैं और आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि वो कुछ मिस्टेक कर देगा रेट डालने में, क्योंकि अगर आप एक बार रेट सेट करके उनको दे दें तो उनको सिर्फ GST Classification, GST Classification ही सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों ऐसे GST Classification आपका Tally में बहुत सारा टाइम बचा सकता है और आपके मिस्टेक होने से भी बचा सकता है, जिसकी वजह से और भी बहुत सारा टाइम आपका वापस बचेगा। अब दोस्तों मैं वापस आ जाता हूँ गेटवे ऑफ Tally में। अब दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि आप GST Classification कैसे यूज़ कर सकते हैं जब आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, जिसके लिए हमने ऑलरेडी एक GST Classification 3535 करके बनाया हुआ है। अब जब हम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं तो जनरली हम सेल्स लेजर या सेल्स वाउचर यूज़ करते हैं, और सेल्स वाउचर में हम लेजर जो है वो अकाउंटिंग इनवॉइस में डालते हैं, क्योंकि हम सर्विसेज बेच रहे हैं, कोई प्रोडक्ट या आइटम नहीं बेच रहे हैं, इसीलिए आइटम इनवॉइस नहीं बनाएंगे। हम एक लेजर बनाएंगे सेल्स अकाउंट्स के अंदर, जिसका नाम होगा अकाउंटिंग सर्विसेज, सर्विसेज, जो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको लेजर क्रिएट करना नहीं आता या आपको नहीं पता है कैसे लेजर क्रिएट करा जाए, तो वो भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ जाके पोस्ट मेरा पढ़ सकते हैं, जिसमें मैं, मैंने एकदम डिटेल में बताया कि आप लेजर कैसे क्रिएट कर सकते हैं। फिलहाल अभी मैं यहाँ पे अकाउंट्स इन्फो में जाऊँगा, फिर वहाँ से लेजर्स में जाऊँगा और यहाँ से ऑल्टर में जाऊँगा आपको दिखाने के लिए, और ये जो अकाउंटिंग सर्विसेज का जो मैंने लेजर बनाया हुआ है वो उसमें मैं जाऊँगा। अगर आप यहाँ पे देखें तो ये मैंने सेल्स अकाउंट्स के अंदर बनाया हुआ है और इन्वेंटरी वैल्यूज़ आर अफेक्टेड में नो रखा हुआ है, क्योंकि जब हम सर्विसेज बेचते हैं तो वो एक सिर्फ लेजर होता है, उसमें कोई आइटम या प्रोडक्ट नहीं होती, इसीलिए inventory values are affected no पे सेट किया हुआ है मैंने। अब हम स्टैट्यूटरी इन्फॉर्मेशन में आए तो GST एप्लीकेबल येस, और अगर हम सेट ऑल्टर GST करें तो वाई दबा के मैं प्रेस एंटर करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो GST डिटेल है वो अनडिफाइंड है। अब यहाँ भी, भी वही सेम चीज़ करनी है जो हमने स्टॉक आइटम्स के टाइम की थी, जो हमने 2424 जो क्लासिफिकेशन GST का था वो यूज़ किया था। अब यहाँ पे मैं 35 35 सिलेक्ट कर लूँगा और वही सेम प्रोसीजर है, आपको सिलेक्ट करना है और ये ऑटोमेटिक सेव कर लेगा। अब ये रिवाइज्ड एप्लीकेबिलिटी, क्योंकि ये दूसरी बार आ रहा है, मैंने ये जो पोस्ट लिखते टाइम जो फोटोज़ क्रिएट किए हैं, पूरा प्रोसेस क्रिएट किया था, अब मैं वीडियो बनाते टाइम वापस वो प्रोसेस कर रहा हूँ, इसलिए ये दूसरी बार पूछ रहा है। मैं रिवाइज्ड एप्लीकेबिलिटी क्या होता है वो मैं थोड़ी ही देर में ये ख़त्म होने के बाद आपको समझाऊंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फीचर है Tally का। अब हम ये डेट फ़िलहाल सिलेक्ट कर लेंगे और आप खास ध्यान रखें कि यहाँ पे टाइप ऑफ सप्लाई में सर्विसेज हो, क्योंकि हम सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं इस लेजर के थ्रू। तो सर्विसेज सिलेक्ट कीजिए और कंट्रोल प्लस ए दबा के ये लेजर सेव कर दीजिए। तो दोस्तों ये GST classification automatic accounting services पे अप्लाई हो चुका है। अगर हम बाहर निकले गेटवे ऑफ Tally पे और सेल्स वाउचर क्रिएट करें तो आपको पता चलेगा कि ऑटोमेटिक अप्लाई हो चुका है। तो अगर हम अकाउंटिंग वाउचर्स में जाएं यहाँ से, और मैं ऑटोमेटिकली सेल्स में हूँ पहले से, अगर आप सेल्स में नहीं है तो आप एफ एट दबा के या यहाँ पे क्लिक करके सेल्स पे आ सकते हैं। तो अब हम नीचे जाएंगे और पार्टी आप कोई भी सन्ड्री डेटर ले सकते हैं यहाँ पे, या कैश ले सकते हैं। मैं यहाँ पे दे रहा हूँ पार्टी, और कंट्रोल प्लस ए दबा के ये सेव करें। अब यहाँ पे लेजर हम सिलेक्ट करेंगे अकाउंटिंग सर्विसेज। अगर आप यहाँ पे देखें तो ये आइटम इनवॉइस है फ़िलहाल, जिसमें क्वांटिटी, रेट और डिस्काउंट दिखा रहा है। तो अब यहाँ से हम अकाउंटिंग इनवॉइसेस सिलेक्ट करेंगे या अकाउंटिंग इनवॉइस सिलेक्ट करेंगे। तो आप यहाँ से अकाउंट इनवॉइस और आइटम इनवॉइस ऐसे फ्लिप कर सकते हैं आपके ज़रूरत के हिसाब से। तो फ़िलहाल मैं अब अकाउंटिंग इनवॉइस में आ चुका हूँ और वापस वही, अब यहाँ पे मुझे आइटम या पर रेट जो है वो दिखाएगा, लेकिन आइटम नहीं दिखाएगा क्योंकि ये सर्विसेज है। तो अगर हम अकाउंटिंग सर्विसेज सिलेक्ट करें तो ये सिलेक्ट हो गया अकाउंटिंग सर्विसेज। अब समझ लीजिए या मान लीजिए कि हमने दस हज़ार रुपये की सर्विसेज प्रोवाइड की है। तो यहाँ पे मैंने अब तक कोई रेट एंटर नहीं किया है। तो अगर हम देखें यहाँ पे टैक्स एनालिसिस जो है ऑल्ट प्लस ए दबा के आप चेक कर सकते हैं या यहाँ पे क्लिक करके, तो जो रेट है वो ऑटोमेटिक अप्लाई हो चुका है। अगर आप यहाँ पे देखें ड्यूटी और टैक्स की वैल्यू 2000 आ चुकी है, जो हमने 20% जो GST का रेट था GST Classification बनाते टाइम हमने सिलेक्ट किया था। तो अगर यहाँ पे मैं डिटेल्ड पे जाऊँ तो आप देख सकते हैं सेंट्रल टैक्स 10% आ चुका है, स्टेट टैक्स 10% और इंटीग्रेटेड टैक्स वो है 2000 रुपीज़, जो दस हज़ार पे बीस टका लगता है, जो आपने देख ही लिया होगा जब GST Classification मैंने बनाया था इस video के स्टार्टिंग में। तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक अप्लाई हो चुका है क्योंकि हमने अकाउंटिंग सर्विसेज में GST Classification असाइन किया था 3535 नाम का। अब अगर मैं बाहर जाऊं तो आपको इसमें जो सिलेक्ट हो गया है रेट, लेकिन आपको वापस यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा इनपुट GST करके। तो अगर मैं इनपुट GST सिलेक्ट करूं तो आप देख सकते हैं एक हज़ार रुपये ऑटोमेटिक आ चुका है। अगर वापस सिलेक्ट करूं तो इनपुट एस GST एक हज़ार, तो टोटल ट्वेंटी परसेंट मिला के दो हज़ार टोटल आ चुका है। तो ऐसे जो GST है वो ऑटोमेटिक कैलकुलेट होता है आप सेल्स लेजर जब क्रिएट करते हो, जब सर्विसेज प्रोवाइड करते हो तब। तो दोस्तों ये था GST Classification आप कैसे यूज़ कर सकते हैं वो। अब दोस्तों मैं वापस बाहर GST, वापस बाहर गेटवे ऑफ Tally में चला जाता हूँ।
तो दोस्तों अब तक हमने सीखा कि आप GST Classification कैसे यूज़ कर सकते हैं, उसके पहले GST Classification कैसे क्रिएट कर सकते हैं, उसके पहले GST Classification कैसे एनेबल कर सकते हैं, वरना आपको दिखेगा ही नहीं Tally में कहीं वो मेनू अगर आप एनेबल नहीं करन, करेंगे तो। और उसके पहले मैंने आपको बताया कि GST Classification एक्चुअली में होता क्या है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि GST Classification को आप चेंज कैसे कर सकते हैं। अब मान लीजिए कोई प्रोडक्ट आप बेच रहे हैं, जैसे कि हम फर्नीचर बेच रहे हैं और वो अभी 28% है। अब मान लीजिए कि आगे जाके उसका रेट 24% हो गया, क्योंकि अभी GST नया नया है तो रेट चेंजेस बहुत ही ज़्यादा हो रहे हैं प्रोडक्ट्स में और आगे बढ़ के भी होंगे ही। कोई भी एक रेट बहुत टाइम तक सेट अभी फ़िलहाल नहीं रहेगा क्योंकि लॉ नया है। तो जब भी रेट चेंज होंगे तो आपको ये पूरा क्लासिफिकेशन भी चेंज करना पड़ेगा। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर हम क्लासिफिकेशन चेंज करेंगे तो पिछली सारी एंट्रीज के रेट वो भी बदल जाएंगे, तो आप गलत हैं, क्योंकि इसीलिए एक नया फीचर Tally में है और वो है रिवाइज्ड एप्लीकेबिलिटी, जो आप बीच बीच में अभी देख रहे थे, जो मैंने आपको बताया था कि मैं थोड़ी ही देर में समझाऊंगा, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम चेंज कर सकते हैं GST Classification को। तो आप वही अकाउंट्स इन्फो में जाइए, गेटवे ऑफ Tally में से, उसमें अगर हम नीचे जाएंगे तो आपको स्टैट्यूटरी इन्फो दिखेगा, उसमें GST Classification और उसमें क्रिएट की जगह आप ऑल्टर पे जाएंगे। तो अगर हम जाएंगे GST Classification ऑल्टर में तो आपको सारा लिस्ट मिल जाएगा जितने भी क्लासिफिकेशन है। तो मैं यहाँ पे 24 24 जो हम फर्नीचर पे अप्लाई करते थे रेट, अब मैं वहाँ वो चेंज करूँगा यहाँ पे। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पे 28% लिया हुआ है, ठीक है। अब मैं इसको 24% कर दूंगा तो ऑटोमेटिक 12% डिवाइड हो जाएगा दोनों में। और जब मैं यहाँ पे नीचे जाऊँगा तो ये सेस पे आएगा, अगर सेस है तो आप एंटर कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ज़ीरो ही छोड़ रहा हूँ और जब मैं एंटर दबाऊंगा वापस तो ये रिवाइज एप्लीकेबिलिटी डेट पूछेगा। तो आपकी जो डेट है जिससे ये रेट नया रिवाइज हुआ है, ये वो डेट आपको एंटर करनी पड़ेगी। तो इसके पहले के जो भी आपके ट्रांजैक्शंस हैं जो पुराने रेट में आपने एंटर किए होंगे वो बदलेंगे नहीं, उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छा फीचर है जो आप चेंज कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम फर्स्ट अक्टूबर से रेट चेंज कर रहे हैं, तो मैं एंटर दबाऊंगा और एक्सेप्ट कर लूँगा। तो अब हम अगर वापस बाहर जाएं और हम गेटवे ऑफ Tally से वापस इन्वेंटरी इन्फो में जाएं और यहाँ से टैक्स रेट सेटअप में जाएं वापस और वापस GST में जाएं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्नीचर पे 24% हो चुका है, 12% 12%। और अगर हम अंदर जाएं तो हर एक जो स्टॉक आइटम है उस पर भी 12% 12% हो चुका है, यानी कि नया रेट अप्लाई ऑटोमेटिकली हो चुका है। हमने सिर्फ वहाँ पे रेट चेंज किया क्लासिफिकेशन में और ये ऑटोमेटिकली हर जगह नई डेट से चेंज हो गया है। अब अगर आपको लग रहा है कि ये पुराने रेट पे, पुराने प्रोडक्ट्स या पुरानी एंट्रीज पे अप्लाई होगा, तो ऐसा नहीं है। पुरानी एंट्रीज बिल्कुल अनअफेक्टेड रहेगी और उसकी चिंता करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप यहाँ पे देखें तो ये एप्लीकेबल फ्रॉम ये डेट है वो पहले सितंबर थी जो हमने सिलेक्ट की थी, अब अक्टूबर है। तो आप कोई भी डेट सिलेक्ट कर सकते हैं जो नई होनी चाहिए, यानी कि पहले वाली नहीं होनी चाहिए। अब आप वापस पिछली डेट का जो रेट है वो वापस नहीं बदल सकते, क्योंकि नई, नया रेट है तो नई डेट पे आएगा। तो यानी कि एग्जाम्पल के लिए अगर हम ले तो एक तारीख को अगर कोई रेट चेंज हुआ है तो आप समझ लीजिए दो तारीख को अपडेट करते हैं, फिर तीन तारीख को आप पहले एक तारीख जैसा रेट वापस अप्लाई नहीं कर सकते। तो आप जो रेट हैं वो वापस पीछे जाके चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो चुका है और जो भी नया अपडेट आएगा वो नए रेट या नई डेट से एप्लीकेबल होगा। तो दोस्तों अगर हम बाहर जाएं वापस गेटवे ऑफ Tally पे, तो आप सोच सकते हैं और समझ भी सकते हैं कि आपका कितना टाइम ऐसे बचेगा GST में Tally में काम करने के समय। अगर आप बहुत सारी GST की एंट्रीज कर रहे हैं तो आपको हर बार नया रेट सिलेक्ट या नए GST डिटेल एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार GST Classification बना दीजिए और जब भी नए प्रोडक्ट्स अगर आपकी कंपनी में आ रहे हैं बहुत सारे, तो आप डायरेक्टली GST Classification HSN के बेस पे अप्लाई कर सकते हैं। आप वही GST Classification प्रोडक्ट के बेस पे भी बना सकते हैं, आपको सिर्फ नाम में वहाँ पे बदल देना है HSN की जगह प्रोडक्ट्स। लेकिन जनरली अगर आप मेरी सलाह माने तो HSN के हिसाब से कीजिए, क्योंकि उसके एक बहुत बड़ा ही फ़ायदा है। जब आप HSN के हिसाब से प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन करेंगे, रेट का, GST के रेट का क्लासिफिकेशन, तो जो आप रिटर्न भरेंगे GST का उसमें आसानी होगी, क्योंकि GST का जो रेट है वो HSN के हिसाब से लगता है। और इसी वजह से आप यहाँ पे भी अगर HSN के हिसाब से क्लासीफाई करें GST का रेट और फिर उसको अप्लाई करें तो वो मैचिंग होगा और आपको मिस्टेक नहीं होगी कोई भी GST रेट को क्लासीफाई करने में। तो दोस्तों ये था Tally स्कूल पे GST Classification का वीडियो और आप कैसे अपना बहुत सारा समय बचा सकते हैं GST में ये यूज़ करने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं कमेंट्स पे आंसर देता हूँ। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या सजेशन हो तो आप नीचे Tally स्कूल पे अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो नीचे वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, अगर आप ये यूट्यूब पे देख रहे हैं तो वहाँ पे भी कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा हो तो आप शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो Tally में GST का यूज़ कर रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं फिर मिलूँगा आपको ऐसे ही वीडियो में Tally के लिए, और तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें और स्वस्थ रहें।